तो मैं कुसुम, स्वागत है आपका Kusum Rasoi में। तो आज हमारी रसोई में ना namkeen बनेगी और हम इसमें देंगे दो फ्लेवर। इसे बनाने के लिए सबसे पहले हमें आलू के लच्छे तैयार करने हैं। तो यहाँ मैंने सफ़ेद वाले आलू लिए हैं, इसके छिलके जो होते हैं वो पतले होते हैं और इसमें स्टार्च कम होता है। तो स्टार्च कम होने की वजह से लच्छे जो होते हैं ना वो क्रिस्पी बनते हैं। पता है इस लच्छों को हमारे यहाँ झूरी भाजा कहते हैं। तो आलूओं को छील कर ना हम पानी में डाल देंगे। पानी में डालने से आलू काले नहीं पड़ते हैं। और अब पानी से अच्छी तरह से धोने के बाद इसे हमें ग्रेट करना है। तो लच्छे तैयार करने के लिए मैंने ग्रेटर लिया है, मोटा वाला और पतला वाला दोनों है इसमें, मगर हमें लेना है मोटे वाला ग्रेटर ताकि लच्छे थोड़े मोटे मोटे बने। तो अब अगर बड़े आलू लेंगे तो लच्छे बड़े बनेंगे, छोटे आलू लेंगे तो छोटे लच्छे बनेंगे, मगर टेस्ट में कोई भी डिफरेंस नहीं आएगा। तो आप अपनी सुविधा अनुसार आलू यूज़ कर लें। बस हमें सभी लच्छे जो ना बराबर कट करने हैं। आलूओं को ग्रेट करने के बाद पानी में डाल दें। आप चाहें तो स्लाइसर से भी इसे कट कर सकते हैं। तो चिप्स जैसे काटते हैं ना उस तरह से कट करके इस तरह से बराबर कर लें और बराबर करने के बाद हम इसे स्लाइसर से फिर से कट करेंगे तो ऐसे भी लच्छे तैयार हो जाएंगे। तो देखिए बस हमारा मेन मकसद ये है ना कि सारे लच्छे हमारे बराबर हों। तो ये लच्छे हमारे कट गए हैं, इसे मैंने स्लाइसर से तैयार किया है। अब इसे भी हम पानी में डाल देंगे। पानी में डालने के बाद इसे हमें तीन से चार पानी धोना है। देखिए आलू को पानी में डालने के बाद कैसा वाइट स्टार्च निकल रहा है ना, तो अच्छी तरह से मसल करके इसे धोएं और इसे हम तब तक धोएंगे जब तक कि पानी जो है ना पूरी तरह से साफ़ न हो जाए। तो आलू में अगर स्टार्च रहेगा तो फिर हमारे जो लच्छे हैं ना वो क्रिस्पी नहीं बनेंगे, सॉफ्ट बनेंगे। इसलिए अच्छी तरह से पानी से धोना ज़रूरी है। तो मैंने यहाँ टोटल चार बार धोया है, ये पाँचवीं बार है, लेकिन देखिए पानी जो है बिल्कुल एकदम साफ़ है, इसमें सफ़ेद स्टार्च बिल्कुल नहीं दिख रहा है, एकदम क्रिस्टलाइज पानी है ना। तो अब क्या करेंगे, लच्छों को हम पानी में से निकाल देंगे। अब इसे हल्का सा हमें भाप देना है। तो करेंगे क्या, पानी गर्म होने रखेंगे, इसमें नमक डाल देंगे दो चम्मच। जब पानी में अच्छा सा उबाल आ जाए तो हम गैस को बंद कर देंगे। गैस बंद कर दें और उसके बाद हम इसमें डालेंगे अपने आलू के लच्छों को। तो जो बाकी बचा हुआ स्टार्च है ना वो भी निकल जाएगा। तो गैस ऑफ करने के बाद ही लच्छों को इसमें डालें। अब इसे मिक्स करें। देखिए मिक्स करते ही ना किनारों में वाइट वाइट सा आने लगा है। तो ये है आलूओं का स्टार्च, देख रहा है। तो इसे बस हमें दो मिनट तक छोड़ना है, इसे पकाना नहीं है, बस इसमें से स्टार्च निकल जाए उतना ही करना है। दो मिनट रहने दें, ढकना भी नहीं है, खुला रहने दें। और उसके बाद दो मिनट बाद हम इसे पानी से छान लेंगे। तो अब पानी में से छान लेने के बाद इसे हमें थोड़ा सुखाना है। तो हम करेंगे कि कॉटन का कपड़ा जो है फैला देंगे और इसके ऊपर इस आलू के लच्छों को हम फैला देंगे। एकदम पतला फैलाएं ताकि जल्दी ये सूख जाए। इसे धूप में नहीं सुखाना है, आप पंखे के नीचे रखेंगे तो भी बीस से पच्चीस मिनट में ड्राई हो जाएगा। बस इसका पानी जो है ना वो सूख जाना चाहिए। तो इसे मैंने एकदम पतला फैला दिया है ताकि ये जल्दी सूख जाए हवा से। और जब तक ये ड्राई हो रहा है हम बाकी तैयारी कर लेते हैं। तो मैंने कढ़ाई गर्म होने रखा है और गैस की फ्लेम को हम लो टू मीडियम रखेंगे। कढ़ाई में डालेंगे एक चम्मच घी और इसमें डालेंगे हम एक कप मखाना।
तो धीमी आंच पे मखाने को फ्राई करेंगे जब तक कि क्रिस्पी और करारी ना हो जाए। तो देखिए मखाना हमारा जो है फ्राई हो चुका है। तो चेक कैसे करेंगे, एक मखाने को लेंगे, इस तरह से प्रेस करेंगे, ये क्रश हो जा रहा है, इसका मतलब अच्छी तरह से रोस्ट हो चुका है। तो अब इसे हम खाली कर लेते हैं। और इसी कढ़ाई में मैंने तेल गर्म होने रख दिया है और छानने के लिए ना मैं छन्ना यूज़ कर रही हूँ। ऐसे फ्राई करेंगे ना तो सबको समेटना नहीं पड़ेगा, एक ही जगह फ्राई होगा और आसानी से निकल जाएगा। देखिए मूंगफली हमारी फ्राई हो चुकी है, इसे हम इस तरह से फैला देंगे। इसी के साथ थोड़े से ड्राई फ्रूट्स और हम फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ मैं थोड़े से काजू ले रही हूँ, इसे भी फ्राई कर लूँगी हल्का गुलाबी होने तक। और थोड़ा खट्टा मीठा सा टेस्ट देने के लिए मैंने यहाँ किशमिश को भी फ्राई कर लिया है। तो देखिए ये किशमिश बलून की तरह फूल गया। फ्राई करने से ना इसका टेस्ट थोड़ा और भी ज़्यादा अच्छा हो जाता है। इसी के साथ थोड़े से गड़ी को भी हम सूखे नारियल को फ्राई कर लेंगे। तो मैंने बड़े पीस में कट किया है, आप चाहें तो ग्रेट करके भी फ्राई कर सकते हैं। अब फ्राई करेंगे हम Poha. तो यहाँ मैंने गैस की फ्लेम को हाई रखा है और तेल को भी अच्छे से गर्म किया है, तभी ये Poha जो है ना पॉपकॉर्न की तरह फूलेगा। अगर ठंडे तेल में डालेंगे ना तो फिर ये ऑयली ऑयली हो जाएगा और अच्छी तरह से फूलेगा भी नहीं। तो पहले तेल को गर्म कर लें, तब उसमें Poha को डालें और Poha को छानने के बाद इस तरह से फैला दें। अगर एक ही जगह सारे Poha को एक के ऊपर एक डालते जाएंगे ना तो सेंटर में ऑयल की गर्मी की वजह से धुआं निकलने लगेगा, इसलिए डालने के बाद ना इस तरह से फैला ज़रूर दें। अब थोड़ा सा कड़ी पत्ता भी हम फ्राई कर लेंगे, बहुत ही अच्छा टेस्ट देगा। तो आप चाहें तो इसके साथ थोड़ी सी हरी मिर्च को भी बारीक चॉप करके फ्राई कर सकते हैं। अगर आपको हरी मिर्च का फ्लेवर ज़्यादा पसंद है तो। बहुत लोग ना सूखी लाल मिर्च भी फ्राई करके इसमें ऐड करते हैं, तो आपको पसंद है तो वो भी डाल दें। तो देखिए हमारे आलू के लच्छे जो हैं ड्राई हो चुके हैं, इसका पानी जो सूख चुका है। तो अब चलते हैं इसे फ्राई करने। तो गैस की फ्लेम को हमें हाई रखना है। जब आलू के लच्छों को हम तेल में डालेंगे तो बहुत सारा झाग होगा। जैसे जैसे इसमें से नमी कम होने लगेगी, आलू का लच्छा फ्राई होने लगेगा तो झाग जो है कम होने लगेगा और ये क्रिस्पी क्रिस्पी होने लगेगा। देखिए इस तरह से, तो आपको पता चल जाएगा कि ये फ्राई हो चुका है। अगर फिर भी कोई डाउट लगे ना तो आलू के लच्छों को बाहर निकालें और मैश करें, अच्छी तरह से मैश हो जाता है, तब समझिए कि आपका लच्छा जो है फ्राई हो चुका है। और इसे अब हम ऑयल से बाहर निकाल लेंगे। तो इसी तरह से हाई फ्लेम पे इसे तेज़ गरम तेल में छानें। तो सारे लच्छों को हम फ्राई कर लेंगे। देखिए कितना अच्छा कलर आया है। और डाल करके इसे भी फैलाना है, एक के ऊपर एक नहीं रखिएगा, नहीं तो सेंटर में ये भी जल जाएगा। तो ये हमारा आलू का लच्छा तैयार है। यहाँ मैंने थोड़े से मूंग और थोड़े से चने दाल को फुला लिया था, तो चार पाँच घंटे मैंने फुला लिया ताकि अच्छी तरह से सॉफ्ट हो जाए। तो चलिए अब इसे भी फ्राई कर लेते हैं। तो तेल को हमने मीडियम गर्म किया है और चना दाल को डाल दिया। जब दाल को तेल में डालेंगे ना तो ढेर सारा झाग होगा। जैसे जैसे ये फ्राई होने लगेगा झाग भी कम होने लगेगा। देखिए दाल अच्छी तरह से फ्राई हो गया है, झाग खत्म हो चुका है, दाल का कलर भी चेंज हो चुका है। तो अब इसे हम तेल से बाहर निकाल लेंगे।
ये बहुत ही अच्छा खास्ता और क्रिस्पी बनता है। इसी तरह से हम मूंग को भी फ्राई कर लेंगे। तो मैंने यहाँ छिलके वाला साबुत मूंग लिया। आप चाहें तो जो पीली वाली मूंग दाल आती है ना, उसे भी फुला करके और फिर फ्राई करके डाल सकते हैं। और इन सब के साथ आप चाहें तो जो रेड वाली मसूर दाल होती है ना छिलके वाली, उसे भी भिगो करके और इस तरह से फ्राई करके ऐड कर सकते हैं। अब बारी इन सबको मिक्स करने की। तो यहाँ हम मखाने में ऐड करेंगे फ्राई किए हुए Poha को, इसी के साथ ड्राई फ्रूट्स को भी ऐड कर देंगे और जो आलू वाले लच्छे हैं ना उसे भी मिक्स कर देंगे। अब इन सबको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। तो आप चाहें ना तो सिर्फ आलू के लच्छों में मूंगफली मिला करके भी एक namkeen तैयार कर सकते हैं, या फिर Poha और मूंगफली को मिला करके एक Poha तैयार कर सकते हैं। इन सबको मिला करके भी Poha तैयार कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम खट्टा मीठा फ्लेवर देंगे। तो एक प्लेट में हम थोड़ा सा निकाल लेंगे मिक्स करने के लिए और तैयार करेंगे मसाला। तो हम एक बॉल में लेंगे एक चम्मच काला नमक, एक चम्मच चाट मसाला, एक चम्मच आमचूर पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर और एक चम्मच भुने हुए जीरा का पाउडर और इसमें डालेंगे दो चम्मच पीसी हुई चीनी। इन सबको हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो इससे ना बहुत ही अच्छा खट्टा मीठा फ्लेवर आएगा। तो अच्छी तरह से मिक्स कर लें सभी कुछ को आपस में और तैयार किए हुए मसाले को अपनी टेस्ट के हिसाब से, फ्लेवर के हिसाब से मिक्सचर में मिक्स कर दें और अच्छी तरह से इसे मिला लें ताकि सारे namkeen पे अच्छी सी कोटिंग हो जाए। तो ये हमारा खट्टा मीठा namkeen तैयार है। अब आप इसे एयर टाइट डब्बे में स्टोर करके रखें और महीनों तक इसके स्वाद का आनंद उठाएं। अब बारी है सेकंड फ्लेवर की। तो बचे हुए मिश्रण में हम ऐड करेंगे फ्राई किए हुए दाल को और अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद हम तैयार करेंगे एक चटपटा सा मसाला जो इसी की spicy बनाएगा। तो हमें चाहिए पुदीने का पाउडर। तो मैंने पुदीने के पत्तों को अच्छी तरह से पानी से धो लिया और कपड़े पर फैला दिया ताकि इसका जो पानी है ना वो सूख जाए। उसके बाद इसे पैन में डालेंगे हम और गैस के फ्लेम को मैंने लो टू मीडियम के बीच में रखा है ताकि ये ड्राई हो। आप इसे एयर फ्रायर या फिर माइक्रोवेव में भी ड्राई कर सकते हैं। और अगर पहले से आपके पास ढेर सारे पुदीने के पत्ते हैं तो उनको तोड़ करके फ़ैन के नीचे घर में छाँव में सुखाएं जब तक कि ये ड्राई एकदम क्रिस्पी ना हो जाए इस तरह से। तो ये इंस्टेंट वाला ड्राई हमने तैयार किया है। अब इसे प्लेट में निकाल देंगे। देखिए एकदम करारा करारा सा हो गया है ड्राई। अब इसे रख देते हैं साइड में। सेम पैन में हम डालेंगे धनिया, जीरा और काली मिर्च, इसी के साथ सौंफ डालेंगे। इन सबको हम धीमी आंच पे फ्राई करेंगे जब तक कि इनसे सोनी सोनी खुशबू ना आने लगे। हाई फ्लेम पे फ्राई नहीं करना है और मसालों को ना ही तो जलाना है। बस इसे हल्की हल्की खुशबू आने लगे तो गैस को बंद कर दें और थोड़ा ठंडा करके इसे हम डालेंगे ग्राइंडर जार में।
इसी के साथ इसमें पुदीने का जो पाउडर है ना वो भी ऐड कर देंगे। तो अगर पुदीने का फ्लेवर कम चाहिए तो पाउडर को कम ऐड करें या फिर एक चम्मच हम मिक्स करेंगे। इसका हम एक फ़ाइन पाउडर तैयार कर लेंगे इस तरह से। और इसमें कुछ मसाले हमें और ऐड करने हैं, तो हमें डाल रही हूँ दो चम्मच चाट मसाला, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर और एक चम्मच काला नमक, एक छोटा चम्मच अदरक का पाउडर और एक छोटा चम्मच डालेंगे हम ड्राई मैंगो का पाउडर और एक छोटा चम्मच गरम मसाला। इन सबको फिर से हमें मिक्स कर लेना है, तो ग्राइंडर में मिला दें ताकि सब कुछ आपस में मिल जाए अच्छी तरह से। आप इसे एक एयर टाइट डब्बे में रखें और जब भी चिप्स वगैरह भी फ्राई करते हैं ना उस पर भी डाल कर इसे तो बहुत ही अच्छा लगेगा। अब इस मिक्सचर में अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग मसाले को डालें, जितना spicy और जितना चटपटा बनाना हो उस हिसाब से, और अच्छी तरह से मिक्स कर लें ताकि सारे मिक्सचर पे अच्छी सी कोटिंग हो जाए इसकी। और हमारा चटपटा नवरत्न मिक्सचर देखिए हो गया तैयार। इंजॉय कीजिए। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक और शेयर करना ना भूलिए।